में श्री Nitish कुमार जी, माननीय मुख्यमंत्री जी के नेतृत्व में ही, चाहे वो लोकसभा का चुनाव हो या विधानसभा का चुनाव हो, पूरे देश स्तर पर जो हम लोग का था कि 400 पार, उसको छूने में अब हम लोग को लगभग 100 सीट से हम लोग पीछे हैं। 300 का आंकड़ा लगभग हम लोग छू लिए हैं और बहुमत के लिए वो काफ़ी है, लेकिन सरकार तो हम लोग की बनेगी, इसमें कहीं कोई संदेह नहीं है।
नमस्कार, आप देख रहे हैं news4nation, मैं आपके साथ तबजीत सिंह। 2024 लोकसभा चुनाव का जो नतीजे हैं वो सामने आने लगे हैं। जिस तरह से सुबह से जो रुझान सामने आ रहे हैं, लेकिन जिस तरह से बात करें कि NDA जो दावे कर रहे थे 400 पार का, वो कहीं ना कहीं नहीं दिखता नजर आ रहा है। लेकिन वही बात करें तो बिहार में जिस तरह से 40 लोकसभा सीट है, उसमें कहीं ना कहीं NDA को जो पिछले बार के मुताबिक इस बार कम सीटें नजर आ रही है। इसी बात करने के लिए हमारे साथ हैं बिहार सरकार के मंत्री हैं मदन सहनी। सर, कैसे देख रहे हैं जिस तरह से रुझान आ रहे हैं और बिहार में भी जो सीट मार्जिन है कम दिख रहा है आप लोगों की तरफ?
बिहार में तो हम लोग कह सकते हैं कि मिला जुला के ठीक ही है, एक दो सीट घट रहे हैं और उससे ज़्यादा का तो अंतर हम लोग को नहीं दिखाई दे रहा है। हाँ, पूरे देश स्तर पर जो हम लोग का था कि 400 पार, उसको छूने में अब हम लोग को लगभग 100 सीट से हम लोग पीछे हैं। 300 का आंकड़ा लगभग हम लोग छू लिए हैं और बहुमत के लिए वो काफ़ी है, लेकिन सरकार तो हम लोग की बनेगी, इसमें कहीं कोई संदेह नहीं है। लेकिन हम लोग अगर 400 का आंकड़ा नहीं पार किए हैं तो उसके लिए हम समझते हैं कि सबसे ज़्यादा नुकसान हम लोग को हुआ है उत्तर प्रदेश से। उत्तर प्रदेश से जो उम्मीद था वो उस पर वहाँ हम लोग खरा नहीं उतर पाए हैं और अन्य प्रदेश महाराष्ट्र में भी कम हुआ है। लेकिन बिहार की जहाँ तक बात कीजिएगा तो बिहार में तो हम लोग कमोबेश अच्छा ही रिजल्ट कहेंगे।
लेकिन कहीं ना कहीं देखा जा रहा है कि JDU बड़े भूमिका में नजर आ रही है। जिस तरह से आप लोगों को 16 सीट मिला तो कहीं ना कहीं दिख रहा है कि आप लोग लीड बनाए हुए रखे हुए हैं।
नहीं नहीं, देखिए, बड़े या छोटे की बात नहीं, ये बात स्पष्ट है कि बिहार में श्री Nitish कुमार जी, माननीय मुख्यमंत्री जी के नेतृत्व में ही, चाहे वो लोकसभा का चुनाव हो या विधानसभा का चुनाव हो, लड़े जाते हैं और उनके नाम पर भी वोट पड़ता है। इस बार भी अगर हम लोग को सफलता मिला है, जो जितने सीट निकल रहे हैं भाजपा या JDU का और या आप एलजेपी का, तो उसमें कहीं ना कहीं मुख्यमंत्री जी का योगदान है और बड़ा योगदान है, चाहे वो महिलाओं का वोट हो, दलित का वोट हो, अति पिछड़ों का वोट हो। और इन्होंने जो सब वर्ग के लिए काम किया, बिहार में जो कानून व्यवस्था का राज है, इसका बड़ा जो है असर है और Nitish कुमार जी के नाम पर वोट पड़े हैं, इसलिए इतना सीट हम लोग को मिला है। अन्यथा आप देख लीजिए, अगर कहीं नुकसान हुआ है तो उसके लिए जिम्मेवार तो उस स्टेट के जो सीएम है उस पर भी जवाबदेही बनती है। तो इसलिए हम लोग कह सकते हैं कि बिहार का रिजल्ट हम लोग संतोषजनक है और अच्छा से हम लोग लड़े, अच्छे से जीते हैं। अन्य जगहों पर नुकसान हुआ है, इसलिए हम लोग 400 का आंकड़ा नहीं छू पाए हैं।
लेकिन जिस तरह से कहा जा रहा था कि JDU अब समाप्त हो जाएगी, कई तरह के JDU के बारे में बातें निकल के आ रही थी, लेकिन जिस तरह से 2024 लोकसभा चुनाव में जिस तरह से भूमिका निभाया गया, कहीं ना कहीं बड़ा दिख, दिखते नजर आ रहा है।
देखिए, जो लोग इस तरह से सोचते हैं या बोलते हैं उनको राजनीति में बहुत अभिरुचि नहीं रही होगी। अभी Nitish कुमार जी जो काम किए हैं उसका कोई तुलना ही नहीं है। इस प्रदेश में तो पहले कोई इतना काम किए ही नहीं। आज जितने काम यहाँ हुए हैं या जिस तरह के काम हुए या जिस जिस क्षेत्र में काम हुए हैं, उतना तो लंबा आपको बताने की आवश्यकता नहीं है। दूसरे प्रदेश भी उसका अनुसरण करते हैं, तो इसलिए इनका कद बहुत ऊंचा है और इनका कद को कोई आदमी अगर सिर्फ मौखिक रूप से छोटा करने का कोशिश करेगा तो इस चुनाव में क्या हुआ आप देख लीजिए है, और उन्हीं के नाम पर वोट मिलता है। आगे भी जो चुनाव होगा उन्हीं के नाम पर मिलेगा।
सर एक आखिरी सवाल लेंगे, जिस तरह से जो कहा जा रहा था कि Nitish कुमार को अब राजनीति खत्म हो जाएगा, तो तेजस्वी यादव लगातार एक बात कर रहे थे कि 4 जून के बाद बड़ा बिहार में भी खेला देखने को मिलेगा, हमारे चाचा हैं जो बड़ा फैसला लेंगे। अब महागठबंधन के भी कहीं ना कहीं सुर बदलता हुआ दिख रहा है, कुछ ऐसा समीकरण दिख रहा है कि फिर महागठबंधन की ओर जा सकता
देखिए, जब आदमी कमजोर होता है तो कोई ना कोई सहारा खोजता है। वो तो पहले दावा कर रहे थे कि सारा सीट हम जीत ही रहे हैं, लेकिन अब तो सारा सीट हार चुके हैं, तो अब तो कोई ना कोई सहारा या कोई बहाना ढूंढेंगे। ऐसा कोई हम लोग को कुछ भी राजनीति नजर नहीं आ रहा है।
है। क्या कुछ कर रहे थे बिहार सरकार के मंत्री Madan Sahani, आपने सुना। इस तमाम खबर news4nation के साथ नमस्कार।